हेलो फ्रेंड्स, मैं एकता आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं तिल के लड्डू बनाऊंगी बिना मावा के, बिना चासनी के, बिना किसी झंझट के, एकदम नए तरीके के, एकदम सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाले तिल के लड्डू। और सबसे बड़ी बात है कि बहुत ही आसानी से मात्र 2 से 3 मिनट में ये लड्डू बन जाते हैं। बहुत ही ईजी। इसके लिए देखिए आपको सिर्फ 2 चीज़ों से बनाएंगे हम, तिल और गुड़, और बिना घी के ये बनाएंगे। तो सबसे पहले आपको गुड़ ले लेना है और गुड़ को क्या करना है कि आपको ग्रेट कर लेना है। आप इसको तोड़ के भी बना सकते हैं, लेकिन ग्रेट करके बनाएंगे तो बहुत ही आसानी से ये सॉफ्ट लड्डू बनेंगे और बिना मावा के, बिना खोए के। इससे आसान तरीका ही नहीं होगा ये तिल के लड्डू बनाना। इस लड्डू को बच्चे भी बना सकते हैं, इतना ये टेस्टी और इतना सॉफ्ट। सबसे बड़ी बात है बिना चाशनी बनाए हुए, बिना झंझट के, इतना इजी तरीका बताएंगे कि अगर बच्चे भी जान जाएंगे तो बार-बार इस तरह का वो लड्डू बना के खुद ही खा लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से आपको क्या करना है कि गुड़ को ग्रेट कर लेना है। बहुत ही इजी और बहुत ही आसान तरीका है। तो देखिए एक गुड़ को मैंने पूरा अच्छे से ग्रेट कर लिया है और ये दूसरा वाला भी हम लेंगे। तो ये देखिए गुड़ को भी हम, दूसरे वाले गुड़ को भी हम ले ले रहे हैं। तो ये देखिए एक हो गया और दूसरा वाला, जितना आप पतला चाहे मोटा चाहे उस हिसाब से आप ग्रेट कर सकते हैं। तो ये देखिए दूसरा वाला भी फटाफट अच्छे से ग्रेट हो जा रहा है। बहुत ही आसान तरीका है, बिना मावा के, बिना किसी झंझट के। तो देखिए गुड़ को ग्रेट कर लिया है और मैंने बताया सिर्फ 2 चीज़ों से। तो आपको देखिए इस गुड़ को एक बाउल में ले लेना है। जितना तिल रहेगा उसका आधा आपको गुड़ ले लेना है। जिस भी क्वांटिटी में आप तिल की मात्रा लें उसका आधा आपको गुड़ ले लेना है। ये आपको अनुपात रखना है, एक समान अनुपात नहीं है कि एक कटोरी तिल है तो एक कटोरी गुड़, उतना नहीं। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि तिल को भूनना है। अगर आपके पास भुना हुआ तिल है तो फटाफट 1 मिनट में ये लड्डू बन जाता है। अगर आपके पास भुना हुआ तिल है और ग्रेट किया हुआ गुड़ है तो फटाफट मात्र 1 मिनट में बहुत ही सॉफ्ट, एकदम आपको पता ही नहीं चलेगा कि बिना मावा के और बिना किसी झंझट के ये लड्डू बना है, एकदम सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाला। देखिए इस तिल को जब भी आप भुनेंगे तो लो फ्लेम में भुनना है। तो बस देखिए धीरे धीरे से ये हल्का हल्का चटकने लगा है कि यानी कि ये बहुत ही अच्छे से भुन के रेडी हो चुका है। तो देखिए गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है, फिर भी इसको चलाते हुए इसको ठंडा करना है। तो इधर ये ठंडा हो रहा है और ये देखिए गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है और ये ठंडा हो रहा है। और फिर इसे हम उसी तरह बाउल में रख लिए हैं। तो जिस तरह से हम मिक्सर में डालेंगे सेम उस तरह से आपको डालना है। सबसे पहले एक बाउल आपको तिल डाल देना है, फिर गुड़ डालना है। तो ये देखिए मैं गुड़ डाल दे रही हूँ।
और ये देखिए मैंने गुड़ डाल दिया है और फिर ऊपर से भी हम तिल डालेंगे। इस तरह से आप मिक्सर में डालेंगे तो बिना झंझट के ही ये लड्डू बन जाता है, एकदम सॉफ्ट। तो बस देखिए 1 मिनट अगर आप चला देंगे तो इस तरह से ये एकदम बन जाएगा और एक बिना झंझट के एकदम नए तरीके का, बिना मावा के, बिना चाशनी के, बिना घी के ये लड्डू तैयार है, एकदम सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाला। तो इस तरह से आप लड्डू बना लीजिए। तो ये देखिए इस तरह से हम लड्डू बना रहे हैं बिना हाथ में घी लगाए हुए। ये आसानी से लड्डू बन जाते हैं। बच्चे भी इस लड्डू को बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है ये एकदम मुंह में घुल जाने वाले सॉफ्ट लड्डू हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बिना चाशनी के एकदम नए तरीके के ये लड्डू हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए एकदम सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाले लड्डू। आप चाहें तो यहाँ पर अदरक का पाउडर भी डाल सकते हैं और एकदम इजी तरीका है। तो ये देखिए इस तरह से लड्डू बना रहे हैं ना, तो ये जो तिल है ये अपना ऑयल छोड़ा हुआ है। तो इस तरह से सारे लड्डू आपको बना लेना है। तो एकदम सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाले लड्डू बनके तैयार है। बहुत ही टेस्टी और एकदम आसानी से ये लड्डू बन जाते हैं। तो I hope कि आपको टेस्टी, मुंह में घुल जाने वाले सॉफ्ट नए तरीके के लड्डू की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you friend.